Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। आज हम रैशनलाइज करना सीखेंगे। क्वेश्चन आपके सामने है, रैशनलाइज द डिनोमिनेटर। सबसे पहले तो ये समझिए कि रैशनलाइज द डिनोमिनेटर का मतलब क्या है। डिनोमिनेटर तो समझ में आता है ना, ये नीचे जो seven root five minus five root seven लिखा है ये डिनोमिनेटर है। रैशनलाइज क्यों बोलते हैं? देखो, जहां स्क्वायर रूट वाली वैल्यू इन्वॉल्व है ना, एक्चुअल में वो इररेशनल नंबर्स होते हैं। रैशनलाइज द डिनोमिनेटर बोलने का मतलब है कि भाई डिनोमिनेटर में से इररेशनल नंबर्स को खत्म कर दो। जब इररेशनल नंबर खत्म हो जाएंगे तो वो रैशनल बन जाएगा। अब इररेशनल खत्म करने का मतलब स्क्वायर रूट खत्म कर दो, तो कुल मिला के स्क्वायर रूट खत्म करना है। कैसे करना है, तरीका ध्यान से देखो। देखो, सबसे पहले तो यहां बीच में माइनस का साइन है ना, जब माइनस का साइन है तो आपको सिंपली ये स्टेप करना है, सेम वैल्यू वही सेवन रूट फाइव और फाइव रूट सेवन उठाया, लेकिन बीच में माइनस का साइन है ना, उसकी जगह पर आप प्लस का साइन कर दीजिए। बस मल्टीप्लाई भी करना है, डिवाइड भी करना है, या ऐसे बोल सकते हो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को इसी से मल्टीप्लाई कर देना है। बनेगा क्या, ध्यान से देखिएगा जी, क्या बनने वाला है। ऊपर वाला फोर जो है इन दोनों टर्म से मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्या होगा, फोर सेवन रूट फाइव से मल्टीप्लाई, पहले तो मैं इसको लिख ही ऐसे देता हूं ताकि किसी को कोई कंफ्यूजन ना हो, प्लस फाइव रूट सेवन, ठीक है जी। एक और यहां क्या होगा, डिनोमिनेटर में अगर आप ध्यान से देखो यहां क्या बन रहा है, ये a माइनस बी है, ये a प्लस बी है। A minus b, a plus b identity की हुई है आपने। अगर a माइनस बी और a प्लस बी की मल्टीप्लिकेशन हो तो वो किसके इक्वल होता है, a square minus b square के। तो यहां पर a की वैल्यू है मेरे पास सेवन रूट फाइव, ठीक है जी, तो ये बना a स्क्वायर माइनस बी की वैल्यू कितनी है, फाइव रूट सेवन। तो इस तरीके से हमने पहले मल्टीप्लाई सेकंड स्टेप कर दिया। डिनोमिनेटर में a square minus b square हमेशा बनेगा, वो बनेगा तभी तो स्क्वायर खत्म होगा। आगे देखो, ऊपर तो चाहे आपके पास फोर बाहर है ना कॉमन, वो एज इट इज पड़ा रहने दो, कोई चेंज करने की अभी जरूरत नहीं है, होगी तो बाद में देखेंगे। फिलहाल डिनोमिनेटर पे फोकस करते हैं। सेवन रूट फाइव का स्क्वायर कितना होता है, कई लोगों को कंफ्यूजन होगी कि कैसे निकालते हैं। आप ये देखो, मैं एक तरीका बताता हूं। मान लीजिए सेवन रूट फाइव का स्क्वायर निकालना है ना, आप पहले सेवन का स्क्वायर करो। सेवन का स्क्वायर कितना है, फोर्टी नाइन।
इसके साथ आपको रूट फाइव नजर आ रहा है, स्क्वायर उसका भी करना है, लेकिन रूट फाइव का स्क्वायर मतलब रूट खत्म हो जाता है, सिर्फ फाइव बचेगा। दैट मीन्स आपको 49 को 5 से मल्टीप्लाई करना है। 49 को 5 से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना होता है, 245 होता है। तो मैं यहां पर सेवन रूट फाइव स्क्वायर की जगह पर क्या लिख रहा हूं, 245। अब आप दूसरी वैल्यू देखो क्या है, फाइव रूट सेवन का स्क्वायर। चलिए अब उसकी बात करते हैं, आप ट्राई करके देखो तब तक कि क्या वैल्यू आएगी उसकी। ध्यान से देखिएगा जी, ये मैं इसको ठीक कर देता हूं। फाइव रूट सेवन का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर कितना होता है, 25। यहां लिख देते हैं फाइव का स्क्वायर 25 और रूट सेवन का स्क्वायर सेवन। 25 को सेवन से मल्टीप्लाई करो, कितना बनेगा, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, थ्री सेवन टू ज़ार फोर्टीन, फोर्टीन प्लस थ्री सेवनटीन। तो two forty five minus one seventy five ये मेरा डिनोमिनेटर बना। हालांकि स्क्वायर रूट हट गया आपका, लेकिन हाँ इसको अच्छे से कंटिन्यू तो करना ही है ना। तो एक काम करते हैं, एक स्टेप यहां से खाली करते हैं जहां पर इसे लिखेंगे हम, ध्यान से देखिएगा, देखते हैं क्या बनेगा। फाइनल स्टेप 4 अभी भी ऐसे ही रहने दीजिए, अभी कुछ नहीं करेंगे। I am keeping 4 as it is, 4 into seven root five plus five root seven. हाँ, डिनोमिनेटर में आप सब्ट्रैक्ट करके लिखिए, 245 में से 175 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना होगा, ध्यान से देखो ना, 45 प्लस 25 70, ये 70 बनेगा जी। अब एक स्टेप आगे बढ़ सकते हो क्वेश्चन में, कोई दिक्कत नहीं है। आप जैसे ये 4 को काट सकते हो 2 के टेबल में, कटता है ना, टू टू ज़र फोर, और नीचे 70 भी 2 के टेबल में कट जाएगा। और आपके पास क्या बचेगा, ध्यान से देखिए, फाइनल आंसर जो आपके पास बनने वाला है वो बनेगा 2 टाइम्स सेवन रूट फाइव प्लस फाइव रूट सेवन। और डिनोमिनेटर में क्या आएगा जी, ऑलरेडी हम लिख चुके हैं, डिनोमिनेटर में 35। ये हमारा फाइनल आंसर है जी इस क्वेश्चन का। आई होप कैलकुलेशन स्टेप समझ आए होंगे, राइट, क्योंकि ये वीडियो हमने बनाया ही इसीलिए था। स्क्वायर रूट्स में एक तो डिनोमिनेटर में जो A square minus B square है ना, वो निकालने में बच्चों को प्रॉब्लम आती है, बट आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। Thank you so much for watching the video.